यहीं से कुछ दूर रामलीला मैदान है। आज से दस साल पहले रामलीला मैदान में भाती-भाती के ठग इखटे हुए मंच पर और पूरे देश को नोटंकी करके अपने जाल में फसाया। मीडिया 24 घंटे उसको कवरेज देता रहा। नेशन वित अन्ना मुझे याद है हेडलाइन बड़ी-बड़ी फ्लैश होता था। जैसे कि एक बहुत बड़ा एक जन आंदोलन बन गया आजादी का आंदोलन बन गया। और उसका आधार क्या बनाया था। उसका आधार बनाया था C.A.G. रिपोर्ट्स को। तथा कथित, टूजी, कोल वो तमाम आरोप पिछले दस साल में साबित हुआ कि बेबुनियाद थे। लेकिन उस रामलीला मैदान में जो भांती-भांती के ठाग इखटे हुए थे। कुछ उसमें से ठाग नहीं भी थे जो आज पच्चताते हैं कि वो रामलीला मैदान में क्यों गए थे उस वक्त। उन सबका मकसद एक था। उनका मकसद था कि किसी न किसी तरह से डॉक्टर मनमोहन सिंग की साफ छवी को के उपर कीचड उचालना। यूपिय की सरकार को बदनाम करना और विनोध राय नाम का जो सबसे बड़ा ठग जिसको मैं कहता हूँ उसके द्वारा लिखी गई रिपोर्ट्स को आधार बनाके ये पूरी नौटंकी हुई। अब आजाईए आप 2023 में अक्टूबर 2023 में ये वही C.A.G. बड़ी मुश्किल से कोई रिपोर्ट्स निकाल पाते हैं। जो 2015 में 55 रिपोर्ट्स निकली थी, 2020 में 14 रिपोर्ट्स निकली। देखें क्या हालत हो रही है C.A.G. 2023 में कुछ ऐसी चौका देने वाली रिपोर्ट्स सामने आई। भारत माला प्रोजेक्ट, आयूश्मान योजना का जो प्रोजेक्ट था, उनके घपले सामने आए। और हमने सोचा की मीडिया भी, 10 साल जो हुआ वो हुआ, आखिरी के 6 महीने, जैसे होता है न, कि बारवीं के एक्जाम में आखिरी महीने पढ़ते हैं रात-रात भर बैठकर, तो हमने सोचा आखिरी के 6 महीने, 24 घंटे मीडिया चलाएगा, C.A. जी ने जो कहा उस पर, खेर वो नहीं हुआ, शायद हमारी मुर्ख था थी ये उम्मीद करना, उसके बाद लगा कि शायद रामलीला मैदान में इस बार कुछ नया होगा, लोग इखटे होंगे, कोई तो गांधी टोपी पहन के फरजी गांधी बन कर सामने आएगा, कुछ नहीं हुआ, ऐसी रिपोर्ट कि आयुष्मान भारत योजना में लाखों लाभारती एक ही फोन नंबर से जुड़े हुए, जैसे वो मिस्ट कॉल नंबर होता है ना भारती जनता पार्टी का, वैसे एक न 42,000 करोड रुपे उन नंबरों पे लुटा दिया गया, यह सी एजी रिपोर्ट बोलती है, मैं नहीं बोल रहा हुए, अब आएए आप भारत माला प्रोजेक्ट में, भारत माला प्रोजेक्ट में, एक रुपे का जो सड़क का काम होता है, वो 14 रुपे में हुआ, आप देखिए, एक रुपे का काम 14 रुपे में हो रहा है, और एक किलोमीटर की सड़क को, चार अलग अलग तरीके से नापके चार किलोमीटर बताया जा रहा है, आप धांदली भी देखिए, कितनी बेशर्मी से की जा रहे हैं, इसी येजी रिपोर्ट ने अपना काम बमुश्किल से कुछ किया, और सब छोड़िये, सड़क छोड़ दीजिया, आयुश्मान भारत योजना भी छोड़ दीजिया, भगवान राम के नाम पर वोट लेने वालों ने क्या कि भगवान राम के घर को नहीं छोड़ा, अयोध आपको बता रहा हूँ कि क्या सी येजी रिपोर्ट में आया था, उडान, बड़ी-बड़ी स्कीम जिनका नाम ले लेकर प्रधान मंत्री जी पूरे दिन प्रचार करते हैं, उडान, रेलवे, खादी ग्रामोद्योग, ग्रामीन विकास, कहीं नहीं छोड़ा, खाऊंगा भी, खिलाऊंगा भी, अगर बता दोगे तो आपको चुब भी कराऊंगा, अब क्या किया सी येजी के साथ, मैं वो आपको बताता हूं, तीन अधिकारी, कुछ दिनों के भीतर ये रिपोर्ट के सामने आते ही, कुछ दिनों के भीतर तीनों अधिकारियों को ट्रांसफर कर दिया गया, अतुराव सिनहा, अब ये अतुराव सिनहा जी भारत माला परियोजना चरण एक, उसमें उन्होंने सी एजी रिपोर्ट के ये प्रभारी थे, जिसमें मैंने आपको बताया, एक रुपे की चीज, 14 रुपे में कर दी, अब सिनहा साहब को तुरंथ हटा कर, ति नंबर दो, दत्त प्रसाद सूरिकांत शिरसाट, यह आयुश्मान भारत जो जन आरोग ये योजना प्रधान मंत्री जिने जिसके बारे में बड़ा धिंडोरा पीटा, उसके ये प्रभारी थे, औरिट के प्रभारी थे, इन्होंने भ्रष्टाचार को उजागर कर दिया, प्रधान मंत्री की प्रिय योजना के भ्रष्टाचार, इनको भेज दिया लीगल सेल में, जाइए आप महां देखिए, बहुत हो गया, कुछ दिनों में, C.A.G. रिपोर्ट आने के बाद, न आप कुछ बोले, न रामलीला मैदान से कोई आवाजें आई, न गांधी टोप जन आरोगी योजना के इन्होंने ओडिट प्रद शुरू किया था, ओरिजनली इन्होंने शुरुवात की उस ओडिट की, इन्हें कहां भेज दिया, राजभाशा में, महानिदेशक राजभाशा, कि अब आप हिंदी पढ़िये, जाइए, ये हालत प्रधान मंत्री जी ने CAG की की, अब जो सबसे चौकाने वाला मामला है, वो मैं आपको बताता हूँ, सबसे चौकाने वाली बात ये है, टबादला तो किया ही, अब एक मेल चली गई, इमेल चली गई, बंबई प्रधान महा लेखागार के कारियाले में कि साब एक मेल आई है, तमाम audit field report रोक दिया जाए ये रिवो मेल गला घोटना इसको कहते हैं इसे कहते हैं कैसे किसी संस्था का गला घोटना कि आवाज नहीं निकले ये CAG की हालत की है इनों में हमारे सवाल है प्रधान मंत्री से आपके नारे तो हमने बहुत सुन लिये ये जमीनी काम सारा field work बंद करने का आदेश किसके निर्देश पर दिया गया मुर्मूजी की जो हालत आपने कर रखी है वो हमें मालूम है जमू कश्मीर के राज़पाल में मुर्मूजी मतलब ये वाले मुर्मूजी वह वाले नहीं जम्मु कश्मीर के उप राजिपाल थे जब उन्होंने मांग की कि तुरंट सुनाव होने ची उन्हें हटा दिया गया अब यह सीएजी हैं नौ मेने का कारेकाल बचा है इन पर किस तरह का दबाव है कि अब वो हस्ताक्षर नहीं कर रहें नई रिपोर्ट पर जब से यह रिपोर्ट आई हैं हम यह जानना चालते हैं प्रधान मंत्री जी यह किसके निर्देश पे सीएजी का गला घोटा जा रहा है या आपके निर्देश है या आपके छोटे भाई के निर्देश है जो ग्रह मंत्री हैं आजकल निर्देश किसके है किसका दबाव है कि फाइलों पर हस्ताक्षर नह विकारियों का तबादला क्यों किया गया इसका जवाब इस देश को दीजिए क्या इसलिए कि वो चुपचाप जहां आप कहते वहां साइन नहीं कर रहे थे क्या इसलिए कि उन्होंने आपको आईना दिखाया क्या इसलिए कि आपके तथे आपकी सचाई आपकी हकीकत पूरे देश के सामने रख दी गई एक स्वायस्त संस्था पर यो इस तरह से बुल्डोजर चलाएंगे आप और देश चुपचाप देखता रहेगा विपक्ष चुपचाप देखता रहेगा ये हम बरदाश्ट नहीं करेंगे इन में से कुछ अधिकारी तो सिर्फ कुछ महिनों के लिए थे सीएजी में और उनको हटा दिया गया कि मोधी सरकार कि आदतान अपराधी हो गई है संस्थाओं को खतम करने का अपराध है